अपने सभी उन पूझ्य धर्माचारियों पूझ्य संतों का भी हिर्दे से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ जो आज उत्तर प्रदेश की जर्थी पर इस संपूर्ण कारिक्रम में साक्सी बन रहे हैं मैं उन सभी पूज संतों और महानुभाओं का भी हर्दे से स्वागत रविनंदन करता हूँ जिनकी प्रत्यक्स अनभूती हम लोग यहाँ पर करतो रहे हैं लेकिन वे प्रत्यक्स रूप से यहाँ पर इस कारिक्रम में सेवागी नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि बैस्ट्रिक महामारी करोना के खिलाब जो लड़ाई देश की चल लई है उस लड़ाई में हम सब ने उस प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए जो गाइल लाइन भारत सरकार ने जारी की है उसके तहती सीमित संख्या में अतितियों का आमंतन हो सकता था और उसका पालन करते वे भी हमें इस एथ्यासिक तिथी को देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करना है इस भाव के साथ मैं उन सभी महानुभाओं का हिर्दे से स्वागत करता हूँ उन सब को किसी न किसी रूप में हम आने वाले कारिक्रमों में से भागी बनाने का आयोजन आने वाले समय में इन वर्सों में करेंगे कि उनकी उपस्तिती प्रतेक्स अनभूती अयोत्या में हो सके और उनकी प्रतेक्स अनभूती के माध्यम से या कारिकरम अवदपुरी को जो गारों मिलना चाहिए इस गारों को हम आगे वढ़ा सकें हम सब के लिए आज करे दिन इसले भी महत्वपून है ये कारिकरम केवल मंदिर निर्मान के कारिकरम का सुभारंब ही नहीं एक उस भारत को एक दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का भी एक आउस्वर है जिसे आज से छे वर्स पहले आदनिय प्रधान मंत्री जी ने रामराज्य की उस अवधाना को चरितार्थ करने के लिए आगे वढ़ाया था जिसमें किसी के साथ ना जाती के नाम पर ना छेतर के नाम पर ना भासा के नाम पर कोई भेदभाव नहीं और सबका साथ सबके विकास की भावना को चरितार्थ करते वे जिस कारिकरम को छे वर्स पहले आगे बढ़ाया था भगवान राम का ये भव्य और दिब्यमंदिर भगवान राम की यस और कीरति के इन रूप भारत की यस और कीरति को भी देश और दुनिया के अंदर इसी रूप में आगे बढ़ाने का कारे करेगा इस विश्वाथ के साथ मैं एक बार फिर से आज की साथर पर आदने प्रधान मंत्री जी का जास्तिय स्यम से वक्संग के सरसंग चालत जी का अपने सभी मानने अच्थियों का पूझे धर्माचार्यों का संतगणों का सभी महानुभाओं का उत्तर प्रदेश किस धर्दी पर और अवद्पुरी किस दर्थी पर हिर्दे से अविनंदन करता हूँ सागत करता हूँ जैजै श्री राम